Hello everyone, welcome to Shake Hand with Life YouTube channel. मैं नरिंदर शर्मा. इस वीडियो के साथ मैं एक बहुत पॉपुलर टॉपिक पर एक वीडियो सेरीज शुरू कर रहा हूं और ये टॉपिक इतना इंपॉर्टेंट है कि इसको समझे बिना आप कोई भी प्रॉब्लम सॉल्विंग प्रोजेक्ट को ठीक से कंप्लीट नहीं कर सकते। और इस टॉपिक को लेकर बहुत सारा कंफ्यूजन मुझे अपने ट्रेनिंग प्रोग्राम्स में अलग-अलग पार्टिस्पेंट्स के अंदर देखने को मिला। तो आप सोच रहे होंगे ऐसा कौन सा टॉपिक है। तो यह टॉपिक है करेक्शन, करेक्टिव एक्शन, एड़ प्रेवेंटिव एक्शन। मैं सही कह रहा हूँ न IN TENO TORMS को लेकर बहुत सारा कंफ्यूजन देखने को मुझे मिला और I HOPE कही न कहीं बहुत सारा कंफ्यूजन आप भी इन TENO TORMS को लेकर देखते होंगे अपने वर्क ब्लेस पर। कुछ कहते हैं ये कुछ participants ने कहा कि correction और corrective action एक ही तरीके के action होते हैं और कुछ participants ने कहा preventive action, corrective actions की तरह ही होते हैं बस उसमें recurrence और occurrence का फरक होता है तो इस वीडियो के साथ मैं इन तीनों टम्स पर एक वीडियो सीरीज शुरू कर रहा हूँ तो आप ज्यादा से ज्यादा इस वीडियो को और आने वाले जो भी वीडियो हैं correction, corrective action और preventive actions को लेकर उनको ज्यादा से ज्यादा शेयर करें अपने colleagues के साथ और अपने दोस्तों के साथ जिस से correction, corrective action और preventive actions को लेकर जो उनके अंदर confusion है वो दूर हो सुके और आज का ये जो वीडियो है इसमें सबसे पहले हम discuss करेंगे correction और containment action correction और containment action पर कोई भी discussion शुरू करने से पहले अगर आपने Shake Hand with Life YouTube चैनल को सबस्राइब नहीं किया है तो प्लीज उसे सबस्राइब कर लिजे, सबस्राइब बटन नीचे दिया गया है आप उसे क्लिक करके चैनल को सबस्राइब कर सकते हैं और याद रखें पहला आइकन को जरूर दबा दें जिससे आने वाला कोई भी वीडियो Shake Hand with Life YouTube चैनल पर आपसे मिसना हो खास और से correction, corrective action और preventive action की series का कोई भी वीडियो आपसे मिसना हो तो चलिए शुरू करते हैं containment action और correction सबसे पहले बात करते हैं correction और containment action की definition की तो correction की definition क्या है action to eliminate the detected non-confirmity इसका मतलब है अगर कोई non-conformance या कोई non-confirmity आपने detect कर ली और अगर आप उसे eliminate कर दें तो वो correction हो गया है यह तो definition है correction की अब containment action की definition क्या है action to separate the defective mix and stop the enhancement of the effect of the problem is called containment action इसका मतलब क्या हुआ जो defective mix है एक ऐसा lot जिसके अंदर defective गए हुए है अगर आप उसे अलग कर दें आने वाले production से जिससे और ज्यादा production जूड है जो अच्छा production जो आ रहा है वो defective mix जो पहले से production बढ़ा हुआ है उससे सब mix हो करके वो भी defective न बनता चला जाए और आपकी problem बढ़ना जाए तो problem को बढ़ने से रोगना ही एक तरीके से containment action है तो correction और containment action एक नहीं है correction का मतलब containment नहीं होता और containment का मतलब correction नहीं होता दौनों तरीके के action अलग-अलग है लेकिन एक साथ execute होते हैं जब problem हमारे सामने आती है दौनों ही तरीके के action प्रॉब्लम के लिए first aid का काम करते हैं अब किस action को पहले लिया जाता है ये depend करता है situation के उपर या problem के उपर लेकिन दौनों ही action इमिडियेटली लिये जाते हैं जैसे ही problem आपके सामने arrive होगी आपको तुरंत ही दौनों तरीके के action लेने पड़ते हैं containment action इसलिए ताकि problem को बढ़ने से रोका जा सके और correction इसलिए ताकि हम problem को fix कर सके दौनों ही तरीके के action temporary action है हम इन दौनों ही actions में कोई root cause find out नहीं करते सिरफ problem को बढ़ने से रोकते हैं और problem को fix करते हैं temporary अब आप कहेंगे किसाब कोई example देकर बताइए जिससे correction और containment action को बेहतर तरीके से समझा जा सके बिल्कुल सही बात है तो चलिए कुछ examples ले करके हम correction और containment action को समझने की कोशिश करते हैं मालने जिए कहीं पर आग लग गए तो सबसे पहला काम है जो inflammable material है उसको अलग कर देना जिससे के वो fire feed खतम हो जाए मतलब आग को जो material मिल रहा है जिसकी वज़े से आग बढ़ती चली जा रही है वो material हम separate कर दें आग से तो आग को material नहीं मिलेगा और आग आगे नहीं बढ़ेगी ये क्या हुआ? containment action हुआ अब जब हम किसी fire extinguisher की मदद से आपको बुझाने की कोशिश करते हैं या बुझा देते हैं तो वो क्या हुआ? वो direction हो गया अब एक दूसरा example लेते हैं माल लीजिए किसी को सापने काट लिया तो first aid के रूप में आप क्या करेंगे? सबसे पहला काम है जहां सापने काटा है उसके ठीक उपर कोई कपड़ा या कोई रस्सी लपेट देंगे ऐसा क्यों करते हैं? ऐसा इसलिए ताकि साप का जहर पूरे शरीर में ना फैल पाए blood circulation के साथ ऐसा ही करते हैं ना? ये क्या है? containment action है उसके बाद उसके बाद अगर हो सके और अगर आपके मुँ में कोई भी तरीके का घाव नहीं है या च्छाले नहीं है तो आप जहां साप ने काटा है snake bite की जगे पर उसे सक करके उस जहर को बाहर निकाल कर उस जहर को सक करके बाहर थूख सकते हैं तो ये क्या हुआ? correction हुआ यानि के आप जब जहर बाहर निकाल रहे हैं तो वह correction है लेकिन जब आप जहर को पूरे शरीर में फैले से रोक रहे हैं तो वह क्या हुआ? containment action हुआ ऐसा है ना? हान तो ठीक है ये correction और containment action के बीच में डिफरेंस है लेकिन आपको correction और containment action के बीच में बिल्कुल clear knowledge होनी चाहिए even though दोना ही तरीके के action immediately लिये जाते हैं as a first aid जब भी कोई problem arrive होती है अब एक industrial example की help से correction और containment action को समझने की कोशिश करते हैं ताकि हम ये clearly समझ सके कि correction और containment action को किस तरह से execute किया जाता है तो एक case study ही ले लेते हैं जोग के दौरान अलग-अलग shift में quality shorter hourly production को check करता और ये देखता कि aql within the limit है या नहीं है एक दिन quality shorter मेरे पास आता है और मुझे बताता है कि production under quality है तो मैंने कहा production under quality किस लिए है तो उसने मुझे बताया कि production इसलिए under quality है क्योंके उसमें splitting पास हो गया है ऐसा generally होता था कि जब भी कोई defect production में या lot में पास हो जाता और वो quality shorter की acceptance quality level की limit में नहीं होता तो वो उस production को उस lot को under quality कर देता उस particular hour के लिए तो ऐसा ही उस दिन भी quality shorter ने किया और मुझे बताया कि lot के अंदर splittering पास हो गया splittering एक defect है जो bottle के mouth के उपर vertical form में दिखाई देता है और जिससे bottle के तूटने की possibilities बढ़ जाती है एक critical defect है तो मैंने quality shorter से पूछा क्या आपने ये confirm कर लिया है कि पूरे lot में splittering आपको मिल रहा है तो quality shorter ने मुझे जवाब दिया हाँ मेरी acceptance quality level की जो limit है उसके हिसाब से lot जो है वो under quality है splittering एक critical defect है मैंने का ठीक है एक बार आप layer के उपर चेक कर लिजिए कि splittering अभी भी आ रहा है या नहीं आ रहा है quality shorter ने एक sample निकाला वहाँ से और 200 bottle के आसपास का sample निकाला और ये confirm किया कि splittering आ रहा है या नहीं आ रहा है जो आने वाला production है उसके अंदर quality shorter ने मुझे बताया कि splittering layer के उपर नहीं है मैंने quality shorter से कहा कि जिस lot के अंदर जो पिछले hour का जो lot था आप उसे अलग करवा दीजिए जिससे जो नया production आ रहा है इस hour का वो पिछले hour के production के साथ mix ना हो जाए मैंने क्या किया containment action लिया फिर मैंने quality shorter से कहा के defective lot को आप quarantine में मत भेजिए मैं उसे अभी reshorting करवा देंगा जो मेरे पास एक spare में manpower थी और साथ में मेरे साथ ही जो quality officer थे उनसे भी मैंने spare manpower demand की तो उन्होंने मुझे भी एक manpower प्रोवाइड की मैंने दौनों manpower को जो defective lot था उसमें लगाया और shop floor के उपर ही lot को splittering के लिए reshort करवा दिया तो मैंने क्या किया shop floor के उपर ही correction कर दिया यानि कि जो defective piece थे उनको निकलवा करके जो okay piece थे उनको उसके अंदर replace कर दिया तो इस तरह से lot जो है अब okay हो गया इस तरह से shop floor के उपर ही क्या कर दिया correction कर दिया तो यह है containment action और correction जब आप problem को पढ़ने से रोकते हैं यानि कि problem के effect को enhance होने से रोकते हैं तो वो क्या होता है containment action और जब आप problem को correct करते हैं जैसे के reshotting करवाना तो वो क्या है वो correction है उसे कहते हैं correction I hope के आपको correction और containment action का concept एकदम clear हो गया होगा तो फिर देर किस बात की है नीचे comment में लिखकर अपने experiences जरूर share कीजिए कि आपने किस problem के लिए क्या correction किया और कौन से containment action लिए जिससे औरों को भी पता लग सके correction और containment action के बारे में correction, corrective action और preventive action की इस सीरीज में next वीडियो में हम study करेंगे cause, failure mode and effect के relationship के बारे में इन तीनों के relationship के बारे में समझना बेहर जरूरी है corrective action और preventive action को study करने से पहले क्योंकि अगर इन तीनों का relationship अगर हम नहीं समझ पाई cause, failure mode और effect तो फिर ठीक से न तो corrective action लिये जा सकते हैं और न हम preventive action ले पाएंगे इसलिए आप shake hand with life YouTube चैनल को subscribe जरूर कर लें और bell icon को जरूर प्रेस कर दें www.shakehandwithlife.in पर विजट करें इस वीडियो में इतना ही see you soon in my next video thanks for watching